Student, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ने वाले हैं एंड ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री चैप्टर का सेकेंड वीडियो है। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था chemical properties of ammonia and laboratory preparation of ammonia. And इस वाले वीडियो में हम लोग basically chemical property of ammonia के बारे में बात करेंगे, जो कि one of the most confusing portion है आपका इस चैप्टर का। तो उसको हम लोग कोशिश करेंगे कि जितना भी क्लियर वे में हो सके उतना क्लियर वे में समझें, जिससे कि हमारा जो कंफ्यूजन है वो पूरी तरीके से दूर हो जाए। और एक और बात के लास्ट वीडियो में मैंने आपको कुछ केमिकल कंपाउंड का नाम वगैरह बताया था, तो उम्मीद है कि आप लोगों ने वो सब याद कर लिया होगा, क्योंकि वो केमिकल कंपाउंड का नाम अब हम लोगों को इस केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ अमोनिया में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। तो उम्मीद है आप लोगों ने उसको याद कर लिया होगा। तो बढ़ते हैं डायरेक्ट अपने टॉपिक की तरफ। और सबसे पहला जो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं वो क्या है हमारा chemical properties of ammonia. Chemical chemical properties properties of ammonia. तो हम लोग आज केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ अमोनिया पढ़ेंगे अच्छे से और कोशिश करेंगे कि जितना सिंपल वे में हो सके उतना सिंपल वे में हम लोग इसको अच्छे से समझ ले, ताकि हमारा कंफ्यूजन जो है वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। तो देखिए, सबसे पहले जो केमिकल प्रॉपर्टीज में इसका प्रॉपर्टी आता है वो आता है बेसिक प्रॉपर्टी। दैट मीन्स कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो में ये पढ़ा था कि हमारा जो अमोनिया होता है वो बेस होता है, तो इसीलिए देख लेते हैं कि इसका बेसिक प्रॉपर्टी जो है वो कैसा है। बेसिक प्रॉपर्टी, तो बेसिक प्रॉपर्टी इसका चेक करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों को एक एक करके इसको एसिड के साथ रिएक्शन करवाना होगा। जब इसको एसिड के साथ हम लोग रिएक्शन करवाएंगे तो क्या होगा हमारा, वहां पे सॉल्ट प्रोड्यूस होगा। ठीक है, एसिड प्लस बेस हम लोगों ने क्या पढ़ा था, एसिड class 9 में हम लोगों ने पढ़ा था acid plus base is equal to क्या होता था हमारा, इज इक्वल टू होता था हमारा salt plus salt plus water होता था। ये हम लोगों ने पढ़ा था class 9 में। लेकिन इस वाले केस में, यानी जब अमोनिया हमारा बेस है तो उस वाले केस में हमारा सिर्फ और सिर्फ सॉल्ट प्रोड्यूस होगा, वाटर प्रोड्यूस यहाँ पे नहीं होगा। ठीक है, दैट मीन्स कि यहाँ पे अगर हम लोग एसिड प्लस बेस करेंगे तो हमारा सॉल्ट प्रोड्यूस होगा। तो एक एक करके चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो हम लोग रिएक्ट करवा रहे हैं यहाँ पे वो हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ करवा रहे हैं, दैट मीन्स के एच सी एल के साथ करवा रहे हैं। तो अमोनिया हमारा कैसा होता है, अमोनिया हमारा एन एच थ्री, कुछ इस तरह से हमारा अमोनिया था। इसको हम लोग रिएक्ट करवाएंगे जब एच सी एल से, दैट मीन्स के N H three, N H three plus H C L, H C L. तो ये इधर जाकर क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा N H four C L, N H four C L. And N H four C L क्या है हमारा, एन एच फोर सी एल को हम लोग क्या बोलते हैं, अमोनियम क्लोराइड, और ये एक सॉलिड है। ठीक है, ये क्या है, सॉलिड है एंड सॉल्ट भी है।
तो अगर कोई आपसे पूछे कि कोई एक ऐसा एग्जाम्पल दो जिसमें दो गैस रिएक्ट करके एक सॉलिड प्रोड्यूस कर रहा हो, तो आप क्या बोलिएगा कि जब भी हम लोग अमोनिया को रिएक्ट कराएंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ तो हमारा वहां पे सॉलिड प्रोड्यूस होगा और वो होगा अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा आप लोग कि यहाँ पे दो गैस आपस में रिएक्ट कर रहा है एंड रिएक्ट करने के बाद यहाँ पे जो रिएक्टेंट यानी जो कि हमारा यहाँ पे प्रोडक्ट निकल रहा है वो क्या है, एक सॉलिड है। बात क्लियर हो गया। तो पहला रिएक्शन जो हम लोगों ने किया वो किसके किसके बीच में किया, अमोनिया एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बीच में किया। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे रिएक्शन करते हैं अमोनिया एंड हम, हम लोगों का क्या है नेक्स्ट, सल्फ्यूरिक एसिड, यानी कि H two S O four, H two S O four. इसके साथ जब रिएक्शन करेंगे, इसके साथ जब रिएक्शन करेंगे तो ये क्या फॉर्म करेगा, ये भी हमारा सॉल्ट फॉर्म करेगा। और सॉल्ट किस तरह से फॉर्म करेगा वो यहाँ पे हम लोग अभी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो अमोनिया का होगा वो दो मोल होगा, ठीक है, यहाँ पे, अ, दो मॉलिक्यूल होगा अमोनिया का, सिंगल नहीं होगा। जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, यहाँ पे बनाएगा N H four, N H four twice, N H four twice S O four. ये वाला जो भी मैं आपको यहाँ पे केमिकल रिएक्शंस वगैरह बता रहा हूँ वो आप कॉपी में नोट डाउन करके अच्छे से याद कर लीजिएगा, अदरवाइज इस, इस चैप्टर में आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होने वाला है, क्योंकि इस चैप्टर में बेसिकली याद करने के लिए बहुत कुछ है। सभी केमिकल रिएक्शन आपको अच्छे से याद करना होगा, अगर आप कुछ ट्रिक लगाकर समझ कर याद कर पाएँ तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा। तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि जो भी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आप लोग उसको कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, अदरवाइज अगर आपके बुक में है तो आप बुक खोल के अपने सामने बैठिए और जो जो मैं समझा रहा हूँ अपने बुक के साथ मिला मिला कर उसको समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है, ताकि कुछ हद तक जो है आपका स-, जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए और बाकी आपका थोड़ा बहुत बचेगा वो याद करने के लिए, तो याद तो इस चैप्टर में आपको करना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले HCl के साथ रिएक्ट करवाया एंड सेकंड में हम लोगों ने क्या किया कि H two S O four that means के सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाया। अब यहाँ पे जो थर्ड हमारा एसिड आता है वो क्या है, H N O three that means के नाइट्रिक एसिड। तो इसके साथ भी यहाँ पे हम लोग रिएक्ट करके देख लेते हैं। तो N H three plus H N O three, H N O three ये क्या हमारा प्रोड्यूस कर रहा है, ये प्रोड्यूस कर रहा है N H four N O two, N H four, N H four and यहाँ पे हम लोगों का आ जाएगा एन एच फोर के बाद N O three. That means क्या हो गया, ये अमोनियम नाइट्राइट हो गया, सॉरी अमोनियम नाइट्रेट। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं अमोनियम नाइट्रेट। नाम आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, नहीं तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होने वाला है। अमोनियम नाइट्रेट, नाइट्रेट, ठीक है, इसको अमोनियम नाइट्रेट बोलते हैं एंड इसको अमोनियम सल्फेट बोलते हैं एंड जो हमारा ये है इसको क्या बोलते हैं, इसको अमोनियम क्लोराइड बोलते हैं। That's it. तो ये हमारा हो गया बेसिक प्रॉपर्टी। बेसिक प्रॉपर्टी अगर कोई बोले आपको कि अमोनिया का बेसिक प्रॉपर्टी बताओ तो आप क्या कीजिएगा, क्लियरली आप क्लियरली उसको एसिड के साथ रिएक्ट करवाइएगा एंड रिएक्ट करवाने के बाद वहां पे देखिएगा सॉल्ट आपका प्रोड्यूस होगा, ठीक है। और बाकी बुक में जो आपका स्टेटमेंट है आप उसको एक बार देख लीजिए तो आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से स्टेटमेंट को लिखा जाए।
अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का, क्योंकि अमोनिया जो हमारा है वो एक रिड्यूसिंग एजेंट है, तो यहाँ पे हम लोग रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का बात कर लेते हैं कि अमोनिया का रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी कैसा है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग reducing property, reducing property, property. अब अमोनिया का रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी को चेक करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, अमोनिया को हम लोगों को ब्लैक क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाना होगा। अगर आपने पिछला वीडियो देखा और जो केमिकल कंपाउंड मैंने बताया था उसको अगर आपने याद किया होगा तो आपको क्यूप्रिक ऑक्साइड किसे कहते हैं मालूम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बेसिकली क्या करेंगे कि क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ CuO, ये हमारा हो गया क्यूप्रिक ऑक्साइड, इसके साथ क्या करेंगे, अमोनिया को रिएक्ट करवाएंगे, दैट मीन्स के टू एन एच थ्री। तो अमोनिया को जब इसके साथ रिएक्ट कराएंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो CuO था यानी कि क्यूप्रिक ऑक्साइड था वो क्या हो जाएगा, वो रिड्यूस हो जाएगा और रिड्यूस होकर क्या हो जाएगा, मेटेलिक कॉपर बन जाएगा, ठीक है। वो रिड्यूस होकर मेटेलिक कॉपर बन जाएगा। एंड फिर यहाँ पे क्या होगा कि वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा three H two O, three H two O and plus यहाँ पे नाइट्रोजन गैस जो है वो इवॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रिएक्शन हुआ, क्या हुआ कि हम लोगों ने अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाया, यहाँ पे किसका, ब्लैक क्यूप्रिक ऑक्साइड का करवाया रिएक्शन, ठीक है, हीटेड ब्लैक क्यूप्रिक ऑक्साइड का, यानी कि ये गर्म क्यूप्रिक ऑक्साइड है, इसका रिएक्शन हम लोगों ने करवाया अमोनिया के साथ। जब अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाया तो ये शुरू में क्या था, ये शुरू में था ब्लैक, ये शुरू में था black cupric oxide, B L A C के ब्लैक क्यूप्रिक ऑक्साइड था, लेकिन रिएक्शन के बाद यहाँ पे ये क्या हो गया, रेड मेटेलिक कॉपर हो गया, रेड मेटेलिक कॉपर हो गया, ठीक है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जब हम लोग क्यूप्रिक ऑक्साइड को अमोनिया के साथ रिएक्ट करेंगे तो बताइए कि कलर में क्या चेंजेस आएगा। तो आप लोग बोलिएगा कि जो सबसे पहले रिएक्शन हम लोग करवाएंगे तो वो ब्लैक क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ करवाएंगे अमोनिया का, एंड रिएक्शन के बाद जो क्यूप्रिक ऑक्साइड है हमारा वो रिड्यूस होकर मेटेलिक कॉपर हो जाएगा, और वो कौन सा कलर का होगा, वो रेड कलर का होगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल भी बाहर निकल रहा है एंड उसी के साथ यहाँ पे नाइट्रोजन भी इवॉल्व हो रहा है। इस वाले रिएक्शन से हम लोगों को एक और प्रूफ मिलता है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये प्रूफ मिलता है कि ammonia contain nitrogen, ammonia, ammonia contain nitrogen, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि एक ऐसा रिएक्शन दिखाओ जिसमें हम लोगों को ये पता चल सके कि जो अमोनिया है उसमें नाइट्रोजन मॉलिक्यूल होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसा रिएक्शन दो जिससे हम लोगों को ये पता चले कि अमोनिया नाइट्रोजन कंटेन करता है, तो आप लोग क्या कीजिएगा, ये वाला पूरा रिएक्शन वहां पे उतार दीजिएगा एंड उतारने के बाद नीचे में लिखिएगा कि this reaction proves that ammonia contains nitrogen, that's it, ammonia contain nitrogen, बस इतना ही आपको लिखना होगा यहाँ पे। फिर से एक बार बता दूं, इसको क्यूप्रिक ऑक्साइड बोलते हैं, ये ब्लैक कलर का होगा, जब अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा तो ये रेड कलर का मेटेलिक कॉपर में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा अमोनिया का रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी।
ओके, अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट प्रॉपर्टी का बात करते हैं और नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, रिएक्शन विथ अल्कली मेटल। अब देखते हैं कि जब अल्कली मेटल के साथ इसको रिएक्ट करवा रहे हैं तो हमारा क्या रिजल्ट आ रहा है। अब अल्कली मेटल किसको कहते हैं, देखिए पीरियोडिक टेबल में जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में ग्रुप नंबर वन है उसको बोलते हैं अल्कली मेटल, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, अल्कली मेटल कहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो अल्कली मेटल यूज कर रहे हैं वो होगा सोडियम। यहाँ पे कौन सा अल्कली मेटल यूज कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग सोडियम का यूज कर रहे हैं जो कि है Na। सोडियम का यूज कर रहे हैं यहाँ पे। एंड इसको रिएक्ट किसके साथ करवाएंगे, इसको हम लोग रिएक्ट करवाने वाले हैं अमोनिया के साथ। तो यहाँ पे अमोनिया के साथ इसको रिएक्ट करवा देते हैं। एंड रिएक्ट करवाने के बाद क्या होगा हमारा, रिएक्ट करवाने के बाद जो बनेगा वो होगा two N A N H, N A N H. And ये एन ए एन एच को क्या बोलते हैं, एन ए एन एच को हम लोग बोलेंगे सोडामाइड, ठीक है। फिर से मैं बोलूंगा, लास्ट वीडियो में मैंने पूरा पूरा केमिकल आपको लिखवा दिया है, केमिकल कंपाउंड। अगर आपने अभी तक वो वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर वो वीडियो को देख ले, ताकि इस सब में आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। सब केमिकल कंपाउंड आपको याद रहेगा तो आपको क्या होगा, ये सब समझने में थोड़ा ईजी लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि हमारा सोडियम जब रिएक्ट कर रहा है अमोनियम के साथ तो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, सोडामाइड प्रोड्यूस कर रहा है। एंड साथ ही साथ यहाँ पे हाइड्रोजन भी प्रोड्यूस कर रहा है, एच टू हाइड्रोजन। अब यहाँ पे इस रिएक्शन से हम लोगों को क्या पता चला कि हमारा जो अमोनिया होता है उसमें हाइड्रोजन होता है, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि ऐसा रिएक्शन दिखाओ जिससे हम लोगों को ये प्रूफ हो सके कि जो हमारा अमोनिया है उसमें हाइड्रोजन रहता है, तो आप ये वाला रिएक्शन लिखिएगा। एंड रिएक्शन लिखने के बाद सिमिलर जैसा मैंने बताया था कि this reaction proves that, this reaction proves, proves that ammonia contain hydrogen, ammonia contain hydrogen, ammonia contain hydrogen, बस यही आपको लिखना है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि prove that ammonia contain hydrogen, तब भी आप ये रिएक्शन लिख के और नीचे लिखिएगा कि this reaction proves that ammonia contain hydrogen. बात समझ में आ रहा है यहाँ तक? ओके। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, और एक और इंपॉर्टेंट बात है इसमें, वो क्या है कि इसका जो टेम्परेचर रहेगा, यानी जो यहाँ पे हम लोग रिएक्शन करवाएंगे तो रिएक्शन का जो टेम्परेचर रहेगा वो क्या रहेगा, रिएक्शन का टेम्परेचर हमारा 400 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, ठीक है। 400 डिग्री सेल्सियस हमारा होना चाहिए रिएक्शन का टेम्परेचर, मतलब 400 डिग्री सेल्सियस पे हम लोग ये वाला रिएक्शन करवाएंगे। ये कौन सा रिएक्शन था, ये रिएक्शन था हमारा reaction with alkali metal. Alkali metal के साथ हम लोग यहाँ पे रिएक्शन करवा रहे थे। किसका रिएक्शन करवा रहे थे अल्कली मेटल के साथ? हम लोग यहाँ पे, अ, अमोनिया का रिएक्शन करवा रहे थे अल्कली मेटल के साथ। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, अ, हमारा प्रॉपर्टी के पास। नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ते हैं और वो क्या है, catalytic, catalytic oxidation to nitric oxide. इसका मतलब क्या हुआ, अभी हम लोग अच्छे से डिटेल में समझते हैं। कैटालिटिक ऑक्सीडेशन, कैटालिटिक ऑक्सीडेशन, अब देखिए कैटालिटिक ऑक्सीडेशन का ये मतलब हुआ कि हम लोग यहाँ पे अमोनिया का ऑक्सीडेशन करेंगे लेकिन in presence of some catalyst. Catalyst की कौन है यहाँ पे, यहाँ पे जो कैटलिस्ट यूज होगा हम लोगों का इस प्रोसेस में, जो कैटलिस्ट यहाँ पे यूज हो रहा है हम लोगों का वो क्या क्या है देखिए बता दूं। जो पहला कैटलिस्ट यहाँ पे हमारा प्लैटिनम, प्लैटिनम रोडियम हो सकता है, प्लैटिनम रोडियम, प्लैटिनम रोडियम, ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, प्लैटिनम रोडियम जो है वो यहाँ पे कैटलिस्ट होगा, ठीक है। तो इस कैटलिस्ट के प्रेजेंट में क्या होगा, अमोनिया रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ। किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, क्योंकि यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कैटालिटिक ऑक्सीडेशन कर रहे हैं। किसका, हम लोग यहाँ पे कैटालिटिक ऑक्सीडेशन कर रहे हैं अमोनिया का। तो देखिए किस तरह से यहाँ पे रिएक्शन लिखाएगा, फोर एन एच थ्री ये हमारा हो गया अमोनिया, और इसको एक्सेस एयर के साथ में, दैट मीन्स के एक्सेस ऑक्सीजन के साथ इसको रिएक्ट करेंगे। एंड जब रिएक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर मॉलिक्यूल निकलेगा एनओ का। एनओ किसको बोलते हैं, एनओ हमारा हो गया नाइट्रिक ऑक्साइड। तो यहाँ पे क्या हो गया, चार मॉलिक्यूल यहाँ पे हमारा निकल गया नाइट्रिक ऑक्साइड का, एंड यहाँ पे हम लोगों का वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा सिक्स एच टू ओ, ये हो गया वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। आप इसको बैलेंस करना सीख सकते हैं, जैसे कि देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन कितना है, यहाँ पे नाइट्रोजन हमारा चार था, ठीक है, यहाँ पे चार है तो फिर यहाँ पे भी चार होना चाहिए, तो देखिए यहाँ भी चार है। अब देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन यहाँ पे है, यहाँ पे थ्री और यहाँ पे फोर, तो फोर थ्री या ट्वेल्व, दैट मीन्स के ट्वेल्व हाइड्रोजन इस तरफ है, तो उस तरफ भी हमारा ट्वेल्व हाइड्रोजन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए सिक्स टू या ट्वेल्व, तो यहाँ पे भी ट्वेल्व हाइड्रोजन है, दैट मीन्स के नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन यहाँ पे बैलेंस हो गया। अब बचा हमारा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन बैलेंस हो रहा है कि नहीं वो देख लेते हैं। देखिए फाइव टू जा हो गया टेन, दैट मीन्स के टेन ऑक्सीजन एटम यहाँ पे है। अब इधर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे फोर ऑक्सीजन हो गया एंड यहाँ पे सिक्स ऑक्सीजन हो गया, तो दोनों मिला के क्या हो गया, टेन ऑक्सीजन हो गया। तो आप यहाँ पे बैलेंसिंग अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको सिर्फ ये मालूम रहा कि इसको रिएक्ट कराने से हम लोगों का फोर एन ओ निकलेगा, तो आप लोग सिंपली क्या कर सकते हैं, इसको खुद से बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। इसको हम लोग आगे देखेंगे, कोशिश करेंगे अच्छे से और समझने का कि किस तरह से हम लोग केमिकल को बैलेंस कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, यानी कि कैसे रिएक्शन करेंगे तो हमारा जो है वो प्रेसिपिटेशन फॉर्म होगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग सबसे पहले यहाँ पे हेडिंग लिख देते हैं प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। तो देखिए प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में हम लोग क्या करेंगे इसको कि जो हमारा अमोनिया है तो अमोनिया को नहीं, हम लोग यहाँ पे aqueous solution of ammonia, that means के ammonium hydroxide, aqueous solution of ammonia का क्या मतलब हो गया, एन एच फोर ओ एच, ये हमारा हो गया एक्वस सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया। बात समझ में आ रही है? तो हम लोग प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में क्या करेंगे, एक्वस सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया को रिएक्ट करवाएंगे किसके साथ में, एक्वस सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया को हम लोग रिएक्ट करवाएंगे एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ। तो ये हमारा हो गया aluminium chloride, A L C L three, ये हमारा हो गया एल्यूमिनियम क्लोराइड। और इसको किसके साथ रिएक्ट करवाएंगे, इसको हम लोग रिएक्ट करवाएंगे अमोनियम हाइड्रोक्साइड, दैट मींस के एक्वस सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया के साथ इसको रिएक्ट करवा रहे हैं। तो जब यहाँ पे इसको रिएक्ट कराएंगे तो क्या होगा, NH4OH, ये केमिकल रिएक्शन आपको याद रखना ही होगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है, ठीक है। इसीलिए ये चैप्टर जो है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है और थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, Al यानी कि एल्यूमिनियम एंड इसके साथ क्या हो जाएगा, OH यहाँ पे जुड़ जाएगा, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा और ये 3 चला गया यहाँ पे प्लस। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे मैं आपको बैलेंसिंग करना भी अच्छे से सिखा देता हूँ कि यहाँ पे एल्यूमिनियम का क्या था, एक एटम था, ठीक है, तो वो यहाँ चला गया। इसी तरह से OH, तो OH यहाँ पे कितना था, OH यहाँ पे 3 था, तो 3 यहाँ चला गया। अब आपके पास क्या बचा, ठीक है, अब आपके पास जो है वो क्या बचा, अब आपके पास जो बच गया है वो बच गया है 3 मॉलिक्यूल ऑफ अमोनियम एंड यहाँ पे बच गया है Cl3, ये दो चीज बच गया है। तो इन दोनों चीज को मिलाकर हम लोगों को कोई एक कंपाउंड उधर जाकर बनाना पड़ेगा। किस तरह से बनाएंगे देखिए, हम लोगों को मालूम है अमोनियम क्लोराइड, थोड़ा मोड़ा बेसिक नॉलेज हम लोगों को होना चाहिए इस सब के बारे में, ठीक है, तभी हम लोग यहाँ पे बैलेंसिंग कर पाएंगे। तो अमोनियम क्लोराइड के बारे में हम लोगों को मालूम है कि अमोनियम क्लोराइड जो है वो NH4Cl होता है। तो वहां पे अगर हम लोग अमोनियम क्लोराइड रख देते हैं, फिर भी यहाँ पे क्या होगा कि हमारा क्लोराइड कितना है, यहाँ पे एक ही है, लेकिन इस तरफ हमारा क्लोराइड कितना है, 3। दैट मीन्स कि अभी इसको 2 और क्लोराइड चाहिए। इसी तरह से हम अमोनियम को देखेंगे तो अमोनियम यहाँ पे एक है, लेकिन यहाँ पे अमोनियम यानी लेफ्ट हैंड साइड में अमोनियम कितना है, 3 है। दैट मीन्स कि यहाँ पे ये भी 3 होना चाहिए, ये भी 3 होना चाहिए। तो इसका सामने क्या कर देंगे, इसके सामने यहाँ पे 3 लिख देंगे, तो क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 3 अमोनियम, तो 3 अमोनियम चला गया एंड यहाँ पे Cl3 है तो यहाँ पे 3 Cl भी हो गया। दैट मीन्स कि हमारा जो पूरा इक्वेशन है वो यहाँ पे बैलेंस हो जाएगा। इस तरह से आप जो है वो इक्वेशन को बैलेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पे प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में एल्यूमिनियम क्लोराइड हम लोगों का एक्वा सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया के साथ रिएक्ट कर रहा है। जब रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है एंड साथ ही साथ यहाँ पे एल्यूमिनियम क्लोराइड प्रोड्यूस हो रहा है। अब यहाँ पे प्रेसिपिटेट कौन है, तो देखिए प्रेसिपिटेट जो यहाँ पे है वो ये है, ठीक है। तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का यहाँ पे प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन होगा, क्लियर है। इसी तरह से एक और अगर प्रेसिपिटेशन रिएक्शन देखें तो उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, फेरस क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, ठीक है। फेरस क्लोराइड क्या होता है, FeCl3, इसका रिएक्शन करवा रहे हैं इसके साथ में, इन दोनों का रिएक्शन करवा रहे हैं। रिएक्शन करवाने के बाद क्या आएगा आप कमेंट में जाकर लिखिए, ताकि मुझे पता चल सके कि मैंने जो आपको यहाँ पे समझाया है वो आपको समझ में आ गया है। तो यहाँ पे हम लोगों का प्रेसिपिटेशन रिएक्शन जो है वो भी कंप्लीट हो गया। फिर से मैं कह दूं कि जो भी रिएक्शन यहाँ पे मैं लिखवा रहा हूं वो आपको थोड़ा बहुत याद तो करना ही पड़ेगा। एक दो बार आप याद कीजिएगा तो फिर खुद से लिखना शुरू कर दीजिएगा, उतना ज्यादा दिक्कत नहीं होगा। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे करवाते हैं रिएक्शन, वो रिएक्शन किसके साथ होगा, रिएक्शन करवाते हैं हम लोग कॉपर सल्फेट के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, ठीक है। तो ये रिएक्शन यहाँ करवा के नहीं दिखा रहा हूँ, ये रिएक्शन सिर्फ मैं अच्छे से बता दे रहा हूँ कि क्या होगा, ठीक है। तो देखिए जब भी aqueous solution of copper sulphate react करेगा अमोनिया के साथ, ठीक है, अमोनिया, अमोनिया प्लस, Plus aqueous solution of copper sulphate, copper sulphate का एक्वस सॉल्यूशन, एक्वस सॉल्यूशन यहाँ लिखना बहुत जरूरी है। तो एक्वस सॉल्यूशन ऑफ कॉपर और अमोनिया जब रिएक्ट करेगा तो देखिए यहाँ पे क्या होगा कि रिएक्शन के वक्त क्या होगा, हमारा जो हमारा कॉपर सल्फेट रहेगा वो ब्लू कलर का रहेगा, ठीक है। जैसे ही हम लोग रिएक्शन करवाएंगे तो क्या होगा, सबसे पहले यहाँ देख लीजिए ये क्या रहेगा हमारा ब्लू कलर का रहेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे रिएक्शन कराएंगे तो हमारा क्या होगा कि एक ब्लूइश व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा बेसिक कॉपर सल्फेट का। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, aqueous solution of copper sulphate के साथ रिएक्ट करवा रहे थे। रिएक्शन के बाद हमारा क्या होगा, बेसिक कॉपर सल्फेट यहाँ पे precipitate of basic copper sulphate produce होगा, ठीक है। Precipitate of basic copper sulphate यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, बेसिक कॉपर सल्फेट, ठीक है। यहाँ याद रखिएगा aqueous solution of copper sulphate था और यहाँ पे बेसिक कॉपर सल्फेट प्रोड्यूस होगा, लेकिन इसका कलर क्या रहेगा, इसका कलर जो रहेगा वो ब्लूइश व्हाइट रहेगा, ब्लूइश व्हाइट रहेगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों का क्या था कि सिर्फ ब्लू था, लेकिन जैसे रिएक्शन हुआ तो ये ब्लूइश व्हाइट हो गया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब और अमोनिया यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है, अगर इसी में, इसी सॉल्यूशन में हम लोग और ज्यादा अमोनिया ऐड कर देंगे तो क्या होगा कि ये जो हमारा कलर था वो क्या हो जाएगा, डार्क ब्लू कलर सॉल्यूशन बनेगा। और डार्क ब्लू कलर सॉल्यूशन किस चीज का बनेगा वो देख लेते हैं। डार्क ब्लू कलर का सॉल्यूशन बनेगा, ब्लू कलर का सॉल्यूशन बनेगा, और वो सॉल्यूशन किसका होगा, वो सॉल्यूशन होगा आपका क्यूप्रा अमोनियम क्लोराइड का, क्यूप्रा अमोनियम अमोनिया क्लोराइड, इसका यहाँ पे बन जाएगा आपका डार्क ब्लू कलर का यहाँ पे सॉल्यूशन बनेगा। तो देखिए फिर से इसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि अमोनिया और aqueous solution of copper sulphate का क्या कर रहे हैं, एक सॉल्यूशन तैयार कर रहे हैं। तो वो सॉल्यूशन हमारा क्या है, वो सॉल्यूशन हमारा ब्लू कलर का है, ठीक है। वो सॉल्यूशन शुरू में क्या था, ये कॉपर ब्लू कलर का था, लेकिन जैसे ही सॉल्यूशन किए तो क्या हो गया, ब्लूइश व्हाइट कलर में ये कन्वर्ट हो गया, और जो हमारा एक्वस सॉल्यूशन ऑफ कॉपर था वो क्या हो गया, बेसिक कॉपर सल्फेट में कन्वर्ट हो गया। बात समझ में आ रही है। अब हम लोग क्या किए कि अमोनिया को और उसमें ऐड किए, यानी एक्सेस अमोनिया उसमें ऐड किए। जब उसमें और अमोनिया ऐड किए तो हम लोगों का क्या हो गया, अमोनिया ऐड करने से dark blue colour solution form हो गया। और जो डार्क ब्लू कलर सॉल्यूशन था वो किस चीज का था, वो था हमारा क्यूप्रा अमोनिया सल्फेट का, ठीक है, क्यूप्रा अमोनिया सल्फेट। तो यहां तक हम लोगों का रिएक्शन हो गया। एक लास्ट रिएक्शन और देख लेते हैं इसका, वो क्या है, रिएक्शन विथ नेस्लर्स रीएजेंट। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है नेस्लर्स रीएजेंट के साथ रिएक्शन। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि नेस्लर्स रीएजेंट आखिरकार किसको बोलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि नेस्लर्स रीएजेंट किसको बोलते हैं। नेस्लर्स, नेस्लर्स रीएजेंट, नेस्लर्स रीएजेंट। तो देखिए नेस्लर्स रीएजेंट हम लोग बोलते हैं potassium mercuric di, potassium mercuric iodide को कहा जाता है। पोटेशियम मर्क्यूरिक आयोडाइड को हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग कहेंगे यहाँ पे नेस्लर्स रीएजेंट। तो देखिए होता क्या है कि थोड़ा सा भी अगर इसके ट्रेस में आ गया, मतलब इसके कांटेक्ट में अगर अमोनिया आ गया तो एक ब्राउन कलर का सॉल्यूशन फॉर्म होगा, बस, ठीक है। अगर इसके कांटेक्ट में अमोनिया आ गया तो क्या होगा, हमारा ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा।
अगर आपसे कोई पूछे कि नेस्लर रीएजेंट से हम लोग किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे अमोनिया को, तो आप लोग बोलिएगा कि अगर हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे अमोनिया को थोड़े से भी कांटेक्ट में अगर लाते हैं नेस्लर रीएजेंट का, तो वहां पे क्या होगा, एक ब्राउन कलर का सॉल्यूशन फॉर्म होगा और उससे हम लोगों को पता चल जाएगा कि वो गैस क्या था, अमोनिया था। बात समझ में आ रहा है यहाँ तक? ओके, अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट के अगर हमारा लीकेज वगैरह हो गया अमोनिया का तो उसको किस तरह से हम लोग रोकेंगे। लीकेज वगैरह अगर हो गया अमोनिया का तो किस तरह से हम लोग उससे सेफली बच सकते हैं। तो यहाँ पे दो तीन जो है वो प्रिकॉशन है। सबसे पहला प्रिकॉशन ये है कि जिस भी जगह पे अमोनिया को स्टोर किया जा रहा है, रखा जा रहा है, उस जगह पे वो इस वाटर को स्प्रे करने का, ठीक है, अच्छा फैसिलिटी होना चाहिए। स्प्रे वाटर, वाटर को स्प्रे करने का अच्छा फैसिलिटी होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया था, पहला वीडियो में पढ़ा था कि हाईली सोल्यूबल इन वाटर है, दैट्स वाई अगर कहीं लीकेज वगैरह हो गया तो हम लोग वहां पे वाटर को स्प्रे करेंगे तो हमारा कुछ हद तक जो है वो सेफ्टी बरकरार रहेगा। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे अगर प्रिकॉशन देखें तो क्या है कि हमारा जो फेस है और आइस है उसको अच्छे से हम लोग वॉश करेंगे। अगर गलती से भी अगर अमोनिया गैस हमारे फेस के कॉन्टैक्ट में आ जाता है तो हम लोग अपने फेस को और आइस को अच्छे से क्या करेंगे, वॉश करेंगे। थर्ड जो पॉइंट है वो क्या है कि हम लोग अपने फेस को और आइस को जो है वो ठीक तो टॉवेल से भी क्या कर सकते हैं, ढक सकते हैं, ठीक टॉवेल से। लेकिन वो टॉवेल क्या होना चाहिए, वो टॉवेल जो है वो वेट होना चाहिए, थोड़ा सा टॉवेल हमारा गीला होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब प्रिकॉशन है, जब लीकेज होगा तो उस वक्त ये सब हम लोग कर सकते हैं। क्लियर है। अब बात करते हैं हम लोग कि हमारा जो अमोनिया है, ठीक है, उसको हम लोग किस किस जगह पे यूज में लेकर आते हैं, किस किस जगह पे हम लोग अमोनिया को यूज करते हैं। तो देखिए अमोनिया को हम लोग फर्टिलाइजर की तरह यूज करते हैं। Use of ammonia, use of ammonia कहाँ कहाँ पे हम लोग अमोनिया को यूज करते हैं। तो सबसे पहला जो है हमारा फर्टिलाइजर बनाने में यूज करते हैं अमोनिया को, फर्टिलाइजर बनाने में अमोनिया को यूज करते हैं। नेक्स्ट अगर देखें तो अमोनिया जो है वो हमारा रेफ्रिजरेटर वगैरह में यूज होता है, रेफ्रिजरेंट में यूज होता है, क्योंकि इसके कारण क्या होता है, देखिए हम लोगों ने पहले वीडियो में क्या पढ़ा था कि ये लिक्विड में तुरंत कन्वर्ट हो जाता है। तो लिक्विड में जब कन्वर्ट हो जाएगा प्रेशर डालने से, ठीक है, और जैसे ही प्रेशर हटाएंगे तो वो वापस से वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो उसमें क्या होगा कि लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन यहाँ पे क्या होगा, वो प्रोड्यूस होगा, जो कि हम लोगों ने class 9 में पढ़ा था कि लैटेंट हीट आखिरकार क्या होता है। तो लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जो है वो प्रोड्यूस होगा, जिसके कारण जो सराउंडिंग रहेगा, अगल बगल जो पूरा एरिया रहेगा वो क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, पूरा एकदम कूल हो जाएगा। दैट्स वाई इसको क्या करते हैं, आइस मेकिंग प्लांट वगैरह में इसको यूज करते हैं, ठीक है, आइस मेकिंग प्लांट में इसको यूज किया जाता है और भी बहुत सारे चीजों में इसको यूज किया जाता है। क्लियर है। तो ये थोड़ा सा दो तो हम दो, दो हम लोगों ने एग्जांपल देखा कि कौन-कौन जगह में हम लोग अमोनिया को यूज करते हैं।
अब हम लोग बात करते हैं industrial manufacture and use of ammonia, कि इंडस्ट्री में इसको किस तरह से मैन्युफैक्चर किया जाता है। इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चर, इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चर यानी कि इंडस्ट्री में इसको किस तरह से मैन्युफैक्चर किया जाता है उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो देखिए इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चर करने का एक प्रोसेस है, बहुत ही ज़्यादा फेमस प्रोसेस, ये आप लोगों को याद कर लेना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फेमस प्रोसेस है और आप लोगों से ये प्रोसेस पूछा भी जा सकता है। वो प्रोसेस क्या है, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं हैबर्स प्रोसेस, ठीक है, हैबर्स प्रोसेस। तो अगर आपसे पूछे कि अमोनिया को इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चर ऑफ अमोनिया हम लोग कौन से प्रोसेस से करते हैं, तो आप लोग बोलिएगा हैबर्स प्रोसेस से हम लोग इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चर ऑफ अमोनिया करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि किस तरह से यहाँ पे हम लोग इसको प्रिपेयर करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सिंपली हम लोग नाइट्रोजन को लेते हैं एंड यहाँ पे हाइड्रोजन को लेते हैं। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दोनों को लेने के बाद क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए एक मॉलिक्यूल नाइट्रोजन का लिए, तीन मॉलिक्यूल हाइड्रोजन का लिए, और जब इन दोनों को रिएक्ट करेंगे तो ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा। दैट मीन्स कि जब रिएक्ट करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होगा एंड उसके बाद जो हमारा बन जाएगा ये जाकर क्या बनेगा, एन एच थ्री, यानी कि दो मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया बनेगा और साथ में यहाँ पे हीट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो ये था रिएक्शन। अब बात करते हैं कि ये जो रिएक्शन है इसमें कंडीशन क्या-क्या रहेगा उस चीज़ का बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो कंडीशन है वो ये है कि जो हमारा प्रेशर होना चाहिए, टेम्परेचर होना चाहिए, वो 550 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा है प्रेशर, तो प्रेशर कितना होना चाहिए, प्रेशर हमारा 200 एटीएम प्रेशर होना चाहिए, ठीक है। और एक और कंडीशन हमारा क्या है कि ये जो होगा ये कैटलिस्ट के प्रेजेंट में होगा, ठीक है। ये जो रिएक्शन हो रहा है ये कैटलिस्ट के प्रेजेंट में होगा और जो कैटलिस्ट यूज करेंगे यहाँ पे वो क्या होगा, आयरन पाउडर होगा। ये हमारा कैटलिस्ट इस जगह पे यूज हो रहा है और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि हैबर्स प्रोसेस में हम लोग कौन सा कैटलिस्ट को यूज करते हैं, तो आप लोग ये बताइएगा। इसी के साथ अगर एक और एक यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी इसका है, यानी कि एक और कंडीशन है, वो ये है कि यहाँ पे कुछ प्रोमोटर्स भी प्रेजेंट रहता है, ठीक है, जो इसको क्या करता है, रिएक्शन को प्रमोट करता है, और वो क्या है, वो हमारा है एल्यूमिना, दैट मीन्स के A L two O three and इसी के साथ हमारा सी के टू ओ भी है, ठीक है। तो ये यहाँ पे कुछ कंडीशन है कि 550 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए टेम्परेचर एंड 200 एटीएम प्रेशर होना चाहिए, आयरन पाउडर कैटलिस्ट होना चाहिए and A L two O three और के टू ओ हमारा यहाँ पे प्रोमोटर प्रेजेंट होना चाहिए। और ये जो रिएक्शन है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, यानी कि यहाँ पे बहुत ही ज्यादा अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होगा और साथ ही साथ ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। बात समझ में आ गया यहाँ तक। अब हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे अमोनिया से हम लोग किस तरह से यूरिया को प्रिपेयर कर सकते हैं, किस तरह से यूरिया को हम लोग मैन्युफैक्चर कर सकते हैं अमोनिया से। तो यहाँ पे हम लोग ऊपर में हेडिंग दे देते हैं कि किस तरह से हम लोग यहाँ पे यूरिया को प्रोड्यूस करेंगे, किस चीज से यूरिया को मैन्युफैक्चर करेंगे अमोनिया से। तो manufacture of urea, manufacture of urea, urea को किस तरह से मैन्युफैक्चर करेंगे ये हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं अच्छे से। तो देखिए करना क्या है, यहाँ पे एक यहाँ पे ऑटोक्लेव लेंगे, यानी कोई भी जो हमारा पास इक्विपमेंट रहेगा जिसमें ये मिक्सचर को प्रिपेयर करेंगे, जिसमें केमिकल रिएक्शन करेंगे वो लेंगे, और उसमें क्या करेंगे अमोनिया एंड कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे। क्या क्या लेंगे, अमोनिया एंड कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ इक्वेशन जो है, Two molecule of NH3 plus carbon dioxide लेंगे तो यहाँ पे क्या हम लोगों का मिलेगा, यहाँ पे हम लोगों को मिलेगा NH4, NH4 COO NH, यानी कि अमोनियम कार्बामेट मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, NH2। एंड इसी के साथ यहाँ पे थोड़ा सा हीट भी लिबरेट होगा इसके साथ। तो यहाँ पे एक और कंडीशन क्या है वो देख लेते हैं। कंडीशन ये है कि इसका जो रेशियो होना चाहिए वो थ्री इज टू वन होना चाहिए। रेशियो क्या होना चाहिए हमारा, थ्री इज टू वन का रेशियो में इसको हम लोग लेंगे, ठीक है। थ्री इज टू वन के मोलर रेशियो में हम लोग ये वाला जो केमिकल ले रहे हैं, यानी कि अमोनिया थ्री इज टू अमोनिया होना चाहिए थ्री पार्ट, एंड जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए वो वन पार्ट होना चाहिए। इसमें कंडीशन क्या क्या है देखिए, इस प्रकार का जो कंडीशन है वो ये है कि जो टेम्परेचर है वो 170 डिग्री सेल्सियस से लेकर 190 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ अगर हम लोग यहाँ पे प्रेशर का बात करें तो प्रेशर हमारा 100 से लेकर 200 एटीएम प्रेशर के बीच में हो सकता है, 100 से लेकर 200 एटीएम प्रेशर के बीच में हो सकता है। और यहाँ पे प्रोड्यूस क्या हो रहा है हमारा, अमोनियम कार्बामेट, कार्बामेट यहाँ पे हम लोगों का प्रोड्यूस हो रहा है। और जब इस अमोनियम कार्बामेट को हम लोग थोड़ा सा प्रेशर इससे रिलीज करेंगे, ठीक है, हल्का सा इससे जब प्रेशर हम लोग रिलीज करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा वो देख लेते हैं। NH4 जो है वो हमारा इस जगह पे NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा एंड CONH2 बन जाएगा, NH2 बन जाएगा एंड प्लस यहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा एंड साथ ही साथ हमारा हीट भी बाहर निकलेगा। बात समझ में आ रहा है? इसका मतलब जैसे ही इससे हम लोग थोड़ा सा प्रेशर रिलीज करेंगे तो ये बनेगा, और इसी को हम लोग एक्चुअल में क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं यूरिया। तो ये वाला रिएक्शन आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिए, आपके बुक में भी ये रिएक्शन लिखा हुआ होगा तो आप लोग अच्छे से वहां पे समझ सकते हैं। तो देखिए यूरिया क्या हुआ कि NH2CONH2, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, यूरिया कह रहे हैं। साथ में यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल गया, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो हाइड्रोजन जो था वो यहाँ पे कम हो गया तो वो यहाँ पहुंच गया, और यहाँ पे दो ऑक्सीजन था तो यहाँ एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन कहाँ चला गया, यहाँ चला गया, ठीक है। साथ में यहाँ पे हीट प्रोड्यूस हुआ। तो इस तरह से जो है वो यूरिया को प्रिपेयर किया जाता है अमोनिया से। यूरिया को हम लोग किस जगह पे यूज करते हैं, यूरिया को हम लोग फर्टिलाइजर बनाने में यूज करते हैं। आप सभी को मालूम है कि जितना भी फर्टिलाइजर आता है, ठीक है, जिसमें नाइट्रोजन होता है, वो हमारा यूरिया से ही बनता है, ठीक है। तो यूरिया एक गुड फर्टिलाइजर है जिसके अंदर हमारा नाइट्रोजन भी होता है। और अगर इसका बात करें तो ये प्लास्टिक वगैरह बनाने में यूज होता है एंड साथ ही साथ एडहेसिव, यानी कि जैसे फेविकॉल हो गया और हमारा फेविस्टिक हो गया, ये सब बनाने में भी हमारा यूरिया यूज होता है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया, पर समझाना बहुत कुछ था इसमें, इसीलिए ये वीडियो इतना ज़्यादा लंबा हो गया। पर उम्मीद करता हूँ कि आपको मैंने जो भी समझाया है वो अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट रह जाता है तो आप जो नीचे नंबर दिख रहा है उस पर जाकर पूछ सकते हैं। और मुझे ये मालूम है कि आपको ये चैप्टर थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा रिएक्शन है, तो वो सब रिएक्शन आपको याद करना पड़ेगा, अदरवाइज और कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, कोई भी शॉर्टकट नहीं है, नहीं तो मैं जरूर बताता आपको। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपके दोस्तों की हेल्प कर सकता है तो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, ताकि जब भी मैं कोई और वीडियो डालूं आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.